Welcome back to my channel. दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का अपने यूट्यूब के चैनल पे। दोस्तों, आज इस वीडियो के माध्यम से एक ऐसे स्टॉक का मैं जिक्र करने वाला हूं जिसके बारे में मैंने आपको बहुत बार ऑलरेडी बताया है। ये स्टॉक ने दोस्तों आज अपने क्वार्टर फोर के नतीजे प्रेजेंट करिए और क्वार्टर फोर के नतीजों में इसने ऐसा धमाका किया है ना दोस्तों कि अब दो हज़ार रुपये तक ये स्टॉक जा सकता है। दोस्तों, अच्छी खासी तेज़ी इसके अंदर देखने को हमें मिल सकती है और ये स्टॉक ज़्यादा मार्केट के उठापटक में इसको ज़्यादा फ़र्क पड़ता नहीं। अगर लोग मार्केट के अंदर रहेंगे तो ये स्टॉक अपना परफॉर्मेंस देता ही रहेगा। दोस्तों, हर गिरावट पे उठाइए, अच्छा खासा करेक्शन भी स्टॉक के अंदर देखने को मिला है। और जब से कंपनी मार्केट में आई है, बहुत ज़्यादा टाइम भी नहीं हुआ, ऑलमोस्ट फाइव ईयर हुए हैं, तब से स्टॉक रॉकेट बना हुआ है। तो चलिए देखते हैं कौन सा स्टॉक है। पहले बात करेंगे इसके रिजल्ट की, उसके बाद हम स्टॉक के डिटेल देखेंगे। पसंद आए लाइक कर लीजिएगा, चैनल में होंगे पहली बार तो दोस्तों जरूर से कीजिएगा सब्सक्राइब। चलिए शुरुआत करते हैं वीडियो की। कंपनी के नतीजे आ जाएँ और मैंने नतीजे खोल के आपके सामने रख दिए हैं। तो यहाँ आप देख सकते हैं ये इस अभी के नतीजे जो इसने प्रेजेंट किए इस बार, और ये दोस्तों आप देख सकते हैं लास्ट ईयर क्वार्टर फोर है और ये क्वार्टर थ्री के नतीजे हैं दोस्तों। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, सबसे पहले हम बात करेंगे कंपनी का रेवेन्यू कितना हम मिला है। तो टोटल रेवेन्यू दोस्तों इस बार जो आया है वो करीब करीब, ये सारा डाटा लाख में है दोस्तों, तो मैं इसको करोड़ में कन्वर्ट कर देता हूँ। तो इस बार दो सौ चौरानवे करोड़ रुपए की इसने सेल्स किए या क्या रेवेन्यू जनरेट किया है। लास्ट ईयर की अगर हम बात करें तो करीब एक सौ चौरानवे करोड़ का था। तो दोस्तों सीधे एक साल के अंदर 100 करोड़ का जंप तो इसके रेवेन्यू में आता है। और बात करें अगर आखिरी क्वार्टर जो बीत के गया है क्वार्टर थ्री में, तो दोस्तों 203 करोड़ वहाँ पे देखने को मिला। तो दोस्तों बात करें अगर क्वार्टर ऑन क्वार्टर या बात करें हम वाई ओ वाई, तो दोस्तों बेहतरीन परफॉर्मेंस सेल्स के अंदर हमको देखने को यहाँ पर मिल रहा है। अब हम बात करते हैं कंपनी के खर्चे। दोस्तों कंपनी का खर्चा अगर अच्छा तरीके से घटता है तो प्रॉफिट एक मैसिव देखने को हमको मिल सकता है दोस्तों। तो हम सबसे पहले बात करेंगे कंपनी ने किस तरीके से एक्सपेंस किया है, मतलब खर्चे किए हैं। चलिए देख लेते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों जो डिटेल निकल के आती है, लास्ट ईयर की बात करें दोस्तों तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक सौ अड़तालीस करोड़ का खर्चा था, इस बार एक सौ चौरानवे करोड़ का खर्चा है। और दोस्तों लास्ट क्वार्टर में करीब 140 करोड़ का खर्चा था। तो दोस्तों वाई ओ वाई भी दोस्तों बढ़ा है ये खर्चा, और ईयर ऑन ईयर तो बढ़ा ही है दोस्तों, क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी दोस्तों बढ़ा है। तो दोस्तों खर्चे में अच्छा खासा जंप है। अगर प्रॉफिट है लॉस हमें देखना है तो खर्चे को रेवेन्यू से माइनस करना पड़ेगा टैक्स के बाद। तो चलिए हम देख लेते हैं। तो यहाँ पे आप थोड़ा सा देखिए, ध्यान देने की जरूरत है, net profit for the period हम देख लेते हैं किस तरीके का कंपनी ने प्रॉफिट जनरेट किया है, क्योंकि आफ्टर ऑल प्रॉफिट ही सबसे इंपॉर्टेंट होता है किसी भी कंपनी के लिए। और प्रॉफिट नहीं है दोस्तों तो फिर काम क्या है, वो तो सब बात की बात है। तो यहाँ पे आप देखिएगा, थोड़ा सा ध्यान देने की आपको ज़रूरत है कि किस तरीके का प्रॉफिट इसने निकाला है। तो दोस्तों इस बार करीब छिहत्तर करोड़ का प्रॉफिट बनाया है लास्ट ईयर ये प्रॉफिट 35 करोड़ का था, तो मैसिव जंप है दोस्तों ईयर ऑन ईयर। और लास्ट क्वार्टर की बात करें तो ऑलमोस्ट 48 करोड़ का प्रॉफिट था। तो दोस्तों अगर आप बात कर ले हैं ईयर ऑन ईयर की बात अगर आप करें या क्यू ऑन क्यू की बात करें तो अच्छा खासा प्रॉफिट के अंदर जंप हमको देखने को मिल रहा है इस कंपनी के अंदर। तो दोस्तों इस कंपनी पर नज़र रखिएगा और मैं ये नहीं कहता आप तुरंत ही खरीद लीजिए, इसको नज़र में रखिए, हर गिरावट पे इसको ख़रीदने की आप कोशिश कीजिए, क्योंकि कंपनी बहुत ही सॉलिड दिखाई देती है अपने business के अंदर। अभी आप देख सकते हैं ईपीएस की बात करें तेईस का ईपीएस दर्ज किया है, लास्ट ईयर इलेवन का था और लास्ट क्वार्टर में करीब पंद्रह के ईपीएस पे कामकाज कर रही थी दोस्तों। तो स्टॉक का नाम मैं आपको बताना चाहूँगा, बस आप वीडियो में रहिएगा। तो सर स्टॉक का नाम आपके सामने आ चुका है, मैं बात कर रहा हूँ शेयर इंडिया सिक्योरिटीज़ लिमिटेड। दोस्तों सिक्योरिटीज़ से रिलेटेड जितनी भी कंपनी है वो बहुत ही अच्छा प्रदर्शन कर रही हैं, चाहे वो एंजल ब्रोकिंग हो दोस्तों, चाहे शेयर इंडिया की बात कर लें या आप सी डी एस एल में अच्छा खासा करेक्शन हो चुका है दोस्तों, उसको भी अपनी नज़र में ज़रूर आप रखिए, अच्छा पैसा वहाँ भी बनेगा दोस्तों लॉन्ग टर्म में। बात करें दोस्तों फ्राइडे के सेशन में ये ग्यारह सौ बानवे पे क्लोज हुआ, ऑलमोस्ट दो परसेंट की तेज़ी आपने देखी है। अच्छा खासा इसके अंदर करेक्शन हो चुका है अपने हायर लेवल से। ये स्टॉक ऑलमोस्ट चौदह सौ पचहत्तर रुपये के आसपास आपने देखा था, इसका जो ऑल टाइम हाई था, और चौदह सौ पचहत्तर वाले स्टॉक अभी आपको मिल रहा है ग्यारह सौ बानवे रुपये पे। आगे आने वाले सेशन में मतलब ट्यूसडे को जब मार्केट खुलेगा तो बड़ी तेज़ी स्टॉक के अंदर हो सकती है, तो आप जल्दीबाजी मत कीजिए खरीदारी की, धीरे धीरे करके आप बाई कीजिए इस स्टॉक को। बात करें एक हफ्ते की तो दोस्तों साढ़े चार से पाँच परसेंट का करेक्शन महीने भर में भी अच्छा खासा स्टॉक में करेक्शन आया है और मार्केट का सेंटीमेंट आप देख ही रहे हैं, इस वजह से अच्छे अच्छे स्टॉक भी ठंडे पड़े हुए हैं। करीब सोलह परसेंट गिर चुका है ये स्टॉक एक महीने में, और बात करें छः महीने में ताबड़तोड़ बत्तीस परसेंट के बेहतरीन नतीजे रिटर्न इसने डिलीवर किए हैं। दो हज़ार बाईस की बात करें जब से शुरुआत हुई है, अच्छा ही प्रदर्शन किया अब तक बारह परसेंट का रिटर्न का। और अगर हम बात करें इसके वन ईयर के टाइम फ्रेम में तो दोस्तों खूबसूरत रिटर्न एक साल में भी है, करीब एक सौ पचहत्तर परसेंट के रिटर्न, पैसा डबल से ज़्यादा ट्रिपल के आसपास ऑलमोस्ट two point seven five times आपके पैसे को इसने महज वन ईयर के अंदर कर डाला है। और अगर हम पाँच साल का डाटा अगर आपको दिखाएंगे तो होश उड़ सकते हैं आपके दोस्तों। पाँच साल में मात्र चौवन रुपये वाला स्टॉक ध्यान से देख लीजिए आपके सामने है ग्यारह सौ बानवे पे और चौदह सौ पचहत्तर रुपये का हाई भी लगा चुका है। दो हज़ार परसेंट के रिटर्न है, पाँच वर्ष अभी इसको हुए भी नहीं, वो भी अक्टूबर में जाके होंगे। आप देख सकते हैं किस तरीके की तेज़ी है। तो दोस्तों गिरावट में इस स्टॉक पे नज़र रखिएगा, अच्छे नतीजे दिए हैं, तेज़ी आगे बन सकती है, तो जल्दीबाजी नहीं, धीरे धीरे आपको खरीदारी करनी है इस स्टॉक के अंदर। बात करें इसके मार्केट कैप का तो कंपनी भी छोटी है दोस्तों, साढ़े तीन हज़ार करोड़ से चार हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है, ट्वेंटी थ्री के पी वैल्यूएशन पे कामकाज कर रही है। और जैसा मैंने आपको बताया कि आपने इसका हाई देखा था चौदह सौ पचहत्तर रुपये का, लो तीन सौ अस्सी रुपये का। तो शेयर इंडिया एक ऐसा स्टॉक है जो आपको अच्छे पैसे बना के दे सकता है लॉन्ग टर्म में, खरीदारी करके चलिए, लंबी दूरी में अच्छे पैसे इसमें बन सकते हैं दोस्तों।